पर्वत के स्थिति है ये वाला पॉर्शन तो चंद्रमा का कैसा क्या बताता है चंद्रमा के गुण काल्वनिक्ता कवित्व साहित्य संगीत प्रेमी सद्गुण जलतत्व परुपकार उदार्ता सहंतोष शांति प्रियता एकांत वास आलस्य स्वप्न में विच्रित मनो विज्ञान मन की गतिविधिया भावता दारशनिक्ता दयालूता यात्रा सदा चरित्ता मधुर भाशी शांत आत्थ संबंधी रोग चंद्रमा एक और चीज़ देता है जैसे बुद्ध जो है वो नर्वस सिस्टम वीक करता उसी तरह से चंद्रमा साइकलोजिकल इशू देता है ठीक है व्यक्ति को साइकलोजी से रिलेटर समस्य देता है ठीक है तो इसलिए चंद्रमा को सबसे पहले हाथ में देखना ज़रूरी है चंद्रमा अगर अच्छा है शेप है बना हुआ बलिष्ट है तो ऐसे व्यक्ति के मन की स्थिति अच्छी है ओवर डेवलप होना भी अच्छा नहीं है और अच्छा नहीं है तो व्यक्ति हर चीज एमोशन में रहके करेगा कोई पी डिसीजन लेना हो तो इमोशन ली लेगा अंडर डेवलप हो तो उसको समझ में नहीं आया करना क्या है अंदेश शेहीन अंडर डेवलप रहे तो उद्देश यहीनता रहता है ठीक है अब इसमें तीन भाग बताएगे हैं पहला भाग शेत्र बुद्ध शेत्र के और मतलब ऊपर वाला हिस्सा दूसरा भाग मध्य भाग होता है और तीसरा जो है मनिवंद की और वाला हिस्सा इस तरह से तीन भागों में बाटा गया यदि चंद्र परवत का परवत उठा हो तो मस्तिश् प्रहस्तिती में हो तो जातक रश्णाकार होता है अगर किसी के हाथ में चंद्रमा बलिष्ठ है और स्थिष रेखा भी अच्छी है तो ऐसे लोग कल्पनाओं को शब्द देते कहाणिया लिखते हैं उनके लिखने की कला में बहुत रभाव देने वाला लिखते हो साथ में बुद्ध परवत मजबूत हो और मंगल भी मजबूत हो तो ऐसा वक्ति जर्नलिस्ट बनता है, प्रिंट जर्नलिस्ट लिखने वाला या व्लॉगर आज के डेट में व्लॉगिंग कह सकते हैं जनरलिसम के साथ साथ ब्लॉगिंग भी आ जाता है बी अलोजी ब्लॉग क्योंकि ब्लॉगिंग से जितनी कमाई होती है प्रिंटिंग प्रेस या प्रिंटिंग वालों को इतनी कमाई अभी आज के डेट में नहीं हो रही है अरे माही वे तो आज का रस्ते में है ठीक है यदि चंद्रमा परवत उठा हो और हाथ में अशुम लक्षन हो तो जातक उन्माद और मनो रोग का रोगी होगा अब यह समझना थोड़ा सा इसमें यह तीन भागों बाटा गया तीन भागों के बारे में बहुत विस्तार नहीं दिया है थोड़ा सा यह तीन भागों में बाटने का कारण बता देंगे मैंने लेल्ट्ट जोइन किया है पेज नंबर 90 90 ब्लॉगर में क्या क्या बताया आपने क्या क्या उठा होना चाहिए ब्लॉगिंग में चंद्र परवत मस्तिश्क रेखा माइन लाइन और बुद्ध का परवत ठीक है तो कहां था मैं तीन भागों में बताना था तीन भाग को बताना था तो पहला जो है यह बुद्ध के नजदीक है और मंगल के नजदीक होने के कारण ये वाला दिखाता है व्यक्ति का कॉमन सेंस ऐसा हाप एक हाथ ड्रॉख कर लीजे और चंद्र परवत को ऐसे कवर करके उसमें निशान लगाईए उसमें टिक दीजिए कॉमन सेंस क्योंकि ये मंगल परवत के नजदीक है मंगल इस मोर प्रैक्टिकल तो यहाँ पर चंद्रमा के उगर मंगल का प्रभाव जादा आता है इसलिए कॉमन सेंस ऐसे व्यक्ति के अंदर विचारक शमता यानि ट्रॉमेटिक सिचुएशन में इमर्जनसी वाले सिचुएशन में ऐसा व्यक्ति क्या कर सकता है वो यहाँ से पता चलेगा चीजों को हैंडल कर सकता है कि नहीं मतलब उसको प्रेशर हैंडल करने में मज़ा आता है उसको रिदमिक लगता है मतलब वो बहुत इसलिए प्रेशर हैंडल करता है या वो बेचैन हो जाता है दूसरा जो भाग है यह यात्राओं को दिखाता है विदेश यात्रा, छोटी यात्रा, लंबी यात्रा, समुद्र यात्रा, आज की डेट में हम लोग हवाई यात्रा भी यहीं ते लेंगे, हवाई यात्रा के साथ चंद्रमा के साथ बिरहस्पती भी अच्छा होना चाहिए, तो हवाई यात्रा देखते हैं और अगर सिर्फ चंद्रमा में है तो जली यात्रा या एक ही देश में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट डिस्टेंस में दूर में जाना लेकिन एक ही कंट्री में रहकर दूर जाना उसको दिखाता है और अंतिम नीचे वाला जो हिस्सा होता है यह वो वाला पॉर्शन है जिसको कहा जाता है यानि यहाँ पर व्यक्ति कई बुद्धी काम नहीं करती इसको आप ऐसा समझ सकते हैं कि यहाँ से आप राइड ब्रेन को कंट्रोल करने वाले स्थिति यानि कि यह वो है कि यहाँ से आप पराविज्ञान को भी समझ सकते हैं ओवर इमोशनल भी हो सकते हैं ठीक है और साथ में यह चंद्रमा का वो पॉर्शन है जहाँ पर व्यक्ति का मन किसी दूसरे चीजों से या व्यक्ति से प्रभावित हो सकता है यहाँ पर कॉमन सेंस काम नहीं करता चंद्रमा को इसलिए इन तीन भागों बाटा गया यह जो भी मैं बता रहूं यह बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच है यह इस किताब में इसका कोई विशलेशन किया हुआ नहीं है ठीक है बहुत प्रैक्टिकल है मतलब हाँ देखकर जो एक्स्पीरिंस समझ में है वो है